नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। BPSC ने CDPO परीक्षा के लिए बढ़ाई सख्ती। यहां लगाई जाएगी 1200 करोड़ की लागत में Ambuja cement factory. Subrata Roy के खिलाफ जारी किया जाएगा गिरफ्तारी वारंट। अब खुलेगा हवा से गिरने वाले पुल का राज। देश के साथ साथ बिहार में भी कोरोना एक्टिव केस में आई कमी। अब चले बढ़ते हैं बिहार की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। BPSC ने CDPO परीक्षा के लिए बढ़ाई सख्ती। BPSC परीक्षा में धांधली के बाद शिक्षा विभाग अलर्ट मोड पर है। BPSC 67वीं पीटी परीक्षा में हुई धांधली से सीख लेते हुए विभाग ने BPSC CDPO भर्ती परीक्षा को लेकर और सख्ती बढ़ा दी है। 15 मई को होने वाली BPSC बाल विकास परियोजना पदाधिकारी की परीक्षा के लिए आयोग ने एक अहम फैसला किया है कि परीक्षा केंद्रों में प्रश्न पत्र के सील पैकेट रखे जाने वाले कक्ष की सीसीटीवी और वेब कैमरे से निगरानी की जाएगी। वेब कैमरे से प्रत्येक सेंटर की निगरानी आसानी से हो सकेगी। ये निर्णय बीते दिन राज्य के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी और BPSC के अध्यक्ष आर.के. महाजन की अध्यक्षता में हुई बैठक में लिया गया है। यहां लगाई जाएगी 1200 करोड़ की लागत से Ambuja cement फैक्ट्री। बिहार के पटना जिले के बाढ़ विधानसभा क्षेत्र में एनटीपीसी होने से बिहार के कई लोगों को रोजगार मिला है। इसके बाद अब बाढ़ में 1200 करोड़ के निवेश से Ambuja cement की फैक्ट्री लगने जा रही है, जिससे लोगों के मन में रोजगार की आस की बीज भी पनपेगी। खासकर बिहार के लोगों को बिहार में ही रोजगार मुहैया हो पाएगा। आपको बता दें कि नई दिल्ली में बिहार सरकार की तरफ से आयोजित बिहार इन्वेस्टर मीट में Ambuja cement के सीईओ और बिहार निवासी नीरज अखौरी ने बिहार में 1200 करोड़ रुपए की इकाई लगाने की घोषणा की है। ये इकाई पटना जिले के बाढ़ में लगेगी। नीरज अखौरी होलिम्स इंडिया के भी अध्यक्ष हैं। ये कंपनी देश और दुनिया के प्रमुख सीमेंट कंपनी Ambuja cement और एसीसी सीमेंट की मातृ कंपनी है। visvesvaraya भवन मामले की जांच करेगी 6 सदस्यीय टीम। राजधानी पटना के बेली रोड स्थित बिहार के सबसे बड़े सरकारी कार्यालय visvesvaraya भवन में 11 मई को सुबह सुबह भीषण आग लग गई थी, जिसके बाद भवन की तीसरी मंजिल से 7वीं मंजिल आग की चपेट में आ गई थी, जिससे कई दस्तावेज, जरूरी सामानों का भी भारी नुकसान हुआ है। वहां का काम भी ठप पड़ा हुआ है। इस बीच अब सरकार ने जांच टीम गठित की है, जो भवन में आग लगने के मामले की जांच करेगी। भवन निर्माण विभाग ने आग मामले में 6 सदस्यीय कमेटी गठित की है। ये कमेटी जांच के बाद एक सप्ताह में अपनी रिपोर्ट देगी। वहीं इसकी वजह से राजनीतिक गलियारे में भी इसकी सरगर्मी बढ़ गई है। विपक्ष तो खुलकर ये कह रहा है कि आग लगी नहीं है बल्कि लगाई गई है। तेज प्रताप ने तो ट्वीट कर यहां तक कह दिया कि 55 से 60 घोटाले हैं, आराम से जलने दो, किसी भी घोटाले का एक भी सबूत बचना नहीं चाहिए। Subrata roy के खिलाफ जारी किया जाएगा गिरफ्तारी वारंट। सहारा इंडिया परिवार के मुखिया Subrata roy सहारा एक बार फिर से पटना हाईकोर्ट में पेश नहीं हुए। आपको बता दें कि Subrata roy को 11 मई को पटना हाईकोर्ट में पेश होना था। उस दिन भी वो कोर्ट में हाजिर नहीं हुए। उसके बाद उन्हें 12 मई को कोर्ट में पेश होने को कहा गया तो उस दिन भी नहीं हुए और अब 13 मई को आखिरी दिन कोर्ट में पेश होने का है तो इस दिन भी वो नहीं पेश हुए। दरअसल Subrata roy के वकील ने कहा है कि उनकी उम्र और स्वास्थ्य को देखते हुए उन्हें वर्चुअल तरीके से कोर्ट में पेश होने की अनुमति दी जाए, लेकिन कोर्ट ने इसे खारिज कर दिया है और कोर्ट ने साफ साफ कहा है कि अगर वो अगली बार कोर्ट में नहीं आए तो उनकी गिरफ्तारी का वारंट जारी किया जाएगा। बता दें कि Subrata roy को 17 मई को कोर्ट में पेश होने को कहा गया है। अब खुलेगा हवा से गिरने वाले पुल का राज। बिहार के भागलपुर में गिरे पुल की सफाई में जब केंद्रीय पथ निर्माण को बताया गया कि पुल हवा की वजह से गिरा तो पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन भी भौचक्के रह गए। यही नहीं, उन्होंने इस पर आश्चर्य भी जाहिर किया कि निर्माणाधीन पुल हवा की वजह से कैसे गिर सकता है। इसके बाद एनआईटी पटना की टीम ने इसका निरीक्षण कर लिया है और अब मुंबई की टीम ने भी स्थल निरीक्षण कर लिया और टीम इसका अब रिपोर्ट बना रही है कि आखिर ये पुल कैसे गिरी। उन्होंने कहा है कि यह भी देखने जा रहे हैं कि पुल के डिजाइन में किसी तरह की त्रुटि तो नहीं है। अगर तीनों एजेंसीज इस बारे में कोई परामर्श देती है तो डिजाइन को लेकर भी विभाग के स्तर पर कोई निर्णय किया जा सकता है। अब होगी इन तीन अफसरों पर कार्रवाई। अवैध धंधे में संलिप्त बिहार सरकार के 2 आईपीएस और 1 आईएएस अफसर को सरकार ने फरवरी महीने में फील्ड पोस्टिंग से हटाकर वेटिंग फॉर पोस्टिंग रखा था। हालांकि आईएएस अफसर जो प्रतिनियुक्ति पर बिहार में थे, उन्हें सरकार ने फरवरी महीने में ही पैतृक कैडर में वापस भेज दिया गया था। वहीं लगभग 3 महीने तक वेटिंग फॉर पोस्टिंग रखने के बाद सरकार ने दोनों आईपीएस अफसरों को हाल ही में पोस्टिंग भी दी है। तीनों अधिकारियों पर एक नहीं बल्कि कई गंभीर आरोप थे। वहीं डीएम पर हथियार का लाइसेंस और शहर की जमीन का अवैध तरीके से बंदोबस्ती के सबूत मिले हैं। सरकार के पास जैसे ही ये सूचना पहुंची, इसके बाद मुख्यमंत्री ने तीनों को हटा दिया है और वेटिंग फॉर पोस्टिंग रखा। वहीं अब खबर ये आ रही है कि अब बहुत जल्द ही तीनों अफसरों पर कार्रवाई की जाएगी। सीएम ने संभावित बाढ़ के खतरे को देखते हुए अधिकारियों को दिए जरूरी दिशा निर्देश। बिहार में मानसून बस एक महीने दूर है। मौसम विभाग की माने तो राज्य में 15 जून को मानसून बिहार में प्रवेश करेगा। मानसून का राज्य में प्रवेश करना मतलब बिहारवासी बाढ़ से त्रस्त हो जाते हैं। हालांकि इस बार मुख्यमंत्री की जोर आजमाइश लगाकर मानसून आने से पहले संभावित बाढ़ के खतरे को देखते हुए सतर्क हो गई है। ऐसे में मुख्यमंत्री एक महीने पूर्व ऐसे स्थलों का निरीक्षण कर रहे हैं जहां बाढ़ आने की संभावना प्रबल होती है। इसी कड़ी में हर साल बाढ़ से प्रभावित रहने वाली राजधानी पटना में मुख्यमंत्री ने बीते दिन स्थल का निरीक्षण कर अधिकारियों को महत्वपूर्ण दिशा निर्देश दिया। इसी बीच मुख्यमंत्री ने कहा है कि जिस सीवेज प्लांट का निर्माण कार्य पूरा नहीं हुआ है उसे 31 मई तक पूरा करें। साथ ही उन्होंने नमामि गंगे योजना से खराब हुई सड़कों को दुरुस्त करने को भी कहा है। उमस भरी गर्मी से जल्द मिलेगी राहत। बिहार में खासकर दक्षिणी भाग के लोग उमस भरी गर्मी से परेशान हैं। राज्य भर में 11 मई को हुई बारिश ने उमस भरी गर्मी बढ़ा दी है। इस गर्मी ने लोगों की परेशानी और बढ़ा दी है। इस कारण तापमान बढ़ने से बादलों का निर्माण भी बढ़ा है, जिसके बाद बारिश की संभावना बढ़ गई है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के अनुसार इनके प्रभाव प्रदेश में झमाझम बारिश की स्थिति बनी हुई है। मौसम विज्ञानी की माने तो पश्चिमी मध्य प्रदेश की तरफ से बने चक्रवाती परिसंचरण का क्षेत्र बिहार तक बना हुआ है। वहीं एक ट्रफ रेखा भी बिहार से गुजरते हुए ओडिशा की तरफ गुजर रही है। इन सभी मौसमी प्रभाव को देखते हुए राजधानी पटना समेत 27 जिलों में गरज के साथ बारिश को लेकर अगले 24 घंटे के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है।
देश के साथ साथ बिहार में भी कोरोना एक्टिव केस में आई कमी। देश के साथ साथ बिहार में भी कोरोना ने पैर पसारना शुरू कर दिया है। हालांकि राज्य में ताजा रिपोर्ट के मुताबिक स्थिति सामान्य बनी हुई है, लेकिन फिर भी आंकड़ों पर नजर डालें तो राज्य में कोरोना के एक्टिव मरीजों की संख्या 56 हो गई है। बीते दिन जारी किए गए पिछले 24 घंटे के रिपोर्ट के अनुसार राज्य में कुल 99,013 सैंपल की जांच हुई, जिसके बाद राज्य में 6 नए कोरोना के मामले मिले हैं, जिसमें 5 मामले राजधानी पटना के हैं, वहीं पूर्वी चंपारण में 1 मामले मिले हैं। वहीं देश भर की बात करें तो काफी दिनों के बाद आज यानी शुक्रवार को जारी किए गए पिछले 24 घंटे के आंकड़ों के मुताबिक कोरोना के 2841 नए मामले सामने आए हैं, जहां 9 लोगों की जान भी गई है। इसके साथ ही कुल एक्टिव मरीजों की संख्या 18,604 पर पहुंच गई है। शताब्दी समारोह में शिरकत करने जून में आएंगे पीएम। बिहार विधानसभा का 100 वर्ष पूरा होने के उपलक्ष्य में बिहार सरकार शताब्दी समारोह का आयोजन अक्टूबर 2021 से शुरू कर चुकी थी। शताब्दी समारोह के उद्घाटन में देश के राष्ट्रपति बिहार आए थे। वहीं अब शताब्दी समारोह का समापन जून 2022 में होने वाला है। ऐसे में बिहार विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को शताब्दी समारोह के समापन के शुभ अवसर पर आमंत्रित किया है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री ने बिहार विधानसभा के शताब्दी स्मृति स्तंभ का उद्घाटन करने के आमंत्रण को स्वीकार कर लिया है। हालांकि तारीख अभी तय नहीं हुई है, लेकिन माना जा रहा है कि जून में कार्यक्रम रखा जाएगा। जातीय जनगणना के मुद्दे पर चिराग ने सीएम सहित तेजस्वी को लताड़ा। एक तरफ जहां जातीय जनगणना के मुद्दे पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के सुर में सुर मिल रहे हैं, वहीं रालोजपा अध्यक्ष के सुर कुछ और ही कह रहे हैं। चिराग पासवान ने बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव पर एक साथ हमला बोला है। चिराग पासवान ने कहा है कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जाति जनगणना पर बात कर रहे हैं, लेकिन इसके पीछे की सच्चाई कुछ और है। अगर इन्हें बिहार में जातिगत जनगणना कराना होता तो ये बंद कमरे से मुलाकात नहीं करते। चिराग ने कहा है कि आपने प्रधानमंत्री से मुलाकात भी की थी, उस वक्त नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव भी आपके साथ मौजूद थे, फिर आज आपको 1 घंटे बंद कमरे में क्या बातचीत करने की जरूरत पड़ गई। एक बार फिर मुख्यमंत्री की सुरक्षा में हुई चूक। एक बार फिर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सुरक्षा में चूक हुई है। दरअसल मुख्यमंत्री का आज सुपौल जाने का कार्यक्रम था। इस दौरान पटना चिड़ियाघर के गेट नंबर 2 के पास नीतीश कुमार के काफिले में दूसरा वाहन घुस गया, जिसके बाद थोड़ी देर के लिए अफरा तफरी मच गई। जानकारी के मुताबिक मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सुपौल कोसी नदी तटबंध का जायजा लेने जल संसाधन मंत्री और अधिकारी के साथ जा रहे थे। हालांकि ये पहला मौका नहीं है जब सीएम नीतीश की सुरक्षा में चूक हुई है। इससे पहले भी कई बार सुरक्षा में चूक का मामला सामने आ चुका है। ऐसे में सुरक्षा कर्मियों पर सवाल उठना लाजमी है। राज्य में उठी पुजारियों की वेतन की मांग। हनुमान चालीसा, देशद्रोह कानून, लाउडस्पीकर, ज्ञानवापी मस्जिद और ताजमहल जैसे विवादों के बीच बिहार में एक और मुद्दा धीरे धीरे जोर पकड़ रहा है। ये मामला मंदिरों में पुजारियों के वेतन को लेकर है। नीतीश सरकार के अपने ही मंत्री ने सवाल खड़े किए हैं। दरअसल बिहार के कानून मंत्री प्रमोद कुमार ने पंजीकृत मंदिरों के पुजारियों को वेतन देने की मांग की है। प्रमोद कुमार ने ये मांग तब की है जब बिहार में बड़ी संख्या में मस्जिदों में एक व्यवस्था के तहत नमाज पढ़ने वाले मौलवी को अजान देने के लिए 5,000 से लेकर 18,000 रुपए प्रति महीने वेतन की व्यवस्था की गई है। ऐसे में कानून मंत्री का कहना है कि ये व्यवस्था मंदिरों में भी पुजारियों के लिए होनी चाहिए।
तेज प्रताप ने BPSC पेपर लीक पर शिक्षा मंत्री को लताड़ा। BPSC 67वीं पीटी के प्रश्न पत्र लीक होने के बाद राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने तेज प्रताप को जमकर लताड़ा है। उन्होंने शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी को आड़े हाथों लिया। तेज प्रताप ने ट्वीट करते हुए राज्य सरकार पर भी हमला बोला है। उन्होंने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल से लिखा कि BPSC पेपर लीक पर शिक्षा मंत्री विजय चौधरी बोले, पेपर लीक होना कोई बड़ी बात नहीं है। उन्होंने आगे लिखा कि हत्यारे मुख्यमंत्री की कैबिनेट भी शर्म का हत्यारा निकला, बेशर्मी की कोई हद नहीं है। फिलहाल अभी पक्ष और विपक्ष की बयानबाजी जारी है और जांच के लिए गठित टीम अपना काम कर रही है। चेन्नई के खिलाफ मैच में तिलक वर्मा ने रचा इतिहास। बीते दिन खेले गए मुंबई और चेन्नई के बीच के मुकाबले में मुंबई ने चेन्नई को 5 विकेट से हराया है। वहीं मुंबई के युवा बल्लेबाज तिलक वर्मा चेन्नई के खिलाफ खेले गए मुकाबले में टॉप स्कोरर रहे। तिलक ने 32 गेंदों में 4 चौके की मदद से 34 रन बनाए। इसके साथ ही उन्होंने ऋषभ पंत को 5 साल पुराना खास रिकॉर्ड भी तोड़ दिया है। 19 साल के तिलक ने इस सीजन 12 मुकाबले में 368 रन बनाए हैं। बतौर टीनेजर तिलक वर्मा एक आईपीएल सीजन में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। पहले यह रिकॉर्ड ऋषभ पंत के नाम था। इसके बाद उनकी काफी चर्चा हो रही है। पूर्व भारतीय क्रिकेटर आकाश चोपड़ा तिलक के प्रदर्शन से इतने खुश हैं कि उन्होंने तिलक के बारे में कहा है कि वो भविष्य के कप्तान हो सकते हैं। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर ने हमारे सवालों का सही जवाब दिया है उनके नाम है गणेश कुमार, कुश कुमार यादव, कुलदीप कुमार, बबलू कुमार, राधा रानी, मनीषा कुमारी, नीलम कुमारी, आकाश कुमार, रमाशंकर दास। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, विपक्ष जिस प्रकार जातीय जनगणना की मांग कर रहे हैं, आपके अनुसार इसकी जरूरत बिहार में है या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।